हाई डेवलपर्स, अब बात करते हैं Angular 15 के एक इंपॉर्टेंट फीचर के बारे में, which is standalone components. आप ये कह सकते हो कि यार ये तो हम लोगों ने Angular 14 के अंदर भी सुना था, डेफिनेटली सुना था, बट उस टाइम पे ये ऑफिशियल पैकेज नहीं था, ऑफिशियल फीचर नहीं था। तब उन्होंने एक टेस्टिंग के पर्पज से इसको ऐड कर दिया था और ना ही उस टाइम पे स्टेबल था, because एक बार वो चाहते थे कि लोग इनको यूज़ करेंगे तो कैसा रिस्पॉन्स आता है और ये प्रॉपरली काम कर भी पाता है कि नहीं कर पाता, because ये काफ़ी बड़ा चेंज था। इसीलिए उन्होंने Angular 14 के अंदर standalone component को ऑफिशियली रिलीज नहीं करा था। अब उन्होंने ऑफिशियली रिलीज कर दिया तो मैं इसके ऊपर वीडियो बना रहा हूँ। सो, सबसे पहले बात करने वाले हैं कि standalone components होते क्या है, किस तरीके से इनको बना सकते हैं, इनकी जरूरत क्या पड़ती है, और जो लास्ट वाली लाइन है ना ये आपको अभी समझ में नहीं आएगी, बट जैसे मैं आपको तीन पॉइंट्स बता दूंगा तब आपको आराम से समझ में आएगी। पॉइंट ये है कि standalone components के अंदर हम लोग डिपेंडेंसीज किस तरीके से हैंडल कर सकते हैं, राइट? Because सारा का सारा खेल डिपेंडेंसीज का ही होता है जब भी हम लोग component यूज करते हैं, चाहे वो standalone component हो या फिर नॉर्मल component हो, राइट? सो पहले पॉइंट के ऊपर देखते हैं standalone component का मतलब क्या है। ऐसे components जो किसी और मॉड्यूल या फिर component या फिर फीचर के ऊपर डिपेंड नहीं करते, उनको हम लोग बोलते हैं standalone components. अपने आप में वो प्रॉपरली काम कर सकते हैं, उनको किसी भी आ, अलग से मॉड्यूल वगैरह की जरूरत नहीं होती है, राइट? अब आप बोलोगे अच्छा आ, ऐसा जरूरी होता है कि जब भी हम लोग एक component बनाते हैं उसको हमें मॉड्यूल की डिपेंडेंसी देनी पड़ती है। डेफिनेटली अब से पहले यानी कि Angular 15 से पहले अगर आप लोग कोई भी component बनाते थे तो उसको आपको एक मॉड्यूल के अंदर रखना पड़ता था। अब ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, राइट? मैं आपको सबसे पहले एक नॉर्मल component क्रिएट करके दिखाता हूँ, उसके बाद में हम लोग standalone component क्रिएट करके दिखाएंगे और आपको डिफरेंस दिखाऊंगा कि क्या क्या डिफरेंस आता है फाइल्स के अंदर, ऑलराइट। सो यहाँ पे हम लोग हमारे आउटपुट चेक करेंगे। Angular 15 जस्ट मैंने इंस्टॉल करी है और ये बिल्कुल फ्रेश कोड है, राइट? इसमें कुछ भी अब तक कोड मैंने लिखा नहीं हुआ। सो, मैं यहाँ पे टर्मिनल ओपन करता हूँ और सबसे पहले एक नॉर्मल component बनाता हूँ। सो, मैं यहाँ पे लिखूंगा N G G for generate C for component और component का नाम मैं यहाँ पे रख लेता हूँ component का नाम लेट से होम, और जैसे मैं एंटर करूंगा तो एक होम component मेरा जनरेट हो जाएगा जिसके साथ में चार फाइल जनरेट होंगी, टी एस फाइल होगी, एच टी एम एल फाइल होगी, सी एस एस फाइल होगी एंड एक टेस्टिंग वाली फाइल होगी, राइट? और इसके साथ आप देखोगे कि app dot module dot T S के अंदर भी कुछ चेंज हुए हैं, और चेंज हुए कि अगर आपको देखने हैं तो आप इसके अंदर आ सकते हो, इस फाइल को ओपन कर सकते हो ऐप मॉड्यूल डॉट टी एस को, और आप यहाँ पे देखोगे चेंज क्या हुआ है, होम component है ना, ये डिक्लेयर हो गया अपने आप ही यहाँ पे, ठीक है, ये इसके अंदर चेंज हुआ है। ऑल राइट, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जब भी आप एक component क्रिएट करते हो वो एक मॉड्यूल के अंदर जाके डिक्लेयर हो जाता है, राइट? That means कि हम लोग बिना मॉड्यूल के component को यूज नहीं कर पाते थे अब तक, ऐसा था, बट अब ऐसा नहीं है, राइट? मैं आपको दिखाता हूँ अब एक स्टैंड अलोन क्रिएट करके, component क्रिएट करके। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा N G G for generate C for component और component का नेम, लेट से मैं component का नाम पे नाम रख लेता हूँ यहाँ पे यूजर। बट आपको इतना ही नहीं करना, उसके बाद आप में लगाना है आपको माइनस माइनस स्टैंड अलोन।
और जैसे आप एंटर करोगे तो आपका एक और न्यू component क्रिएट होगा, बट इस बार app dot module dot T S वाली फाइल के अंदर चेंज नहीं होगा। आप अब देख सकते हो बस चार फाइलें क्रिएट हुई हैं हमारी ऐप मॉड्यूल डॉट टी एस वाली फाइल के अंदर कोई भी चेंज नहीं हुआ। और यहाँ पे आप देख भी सकते हो जो हम लोगों ने यहाँ पे अभी यूजर वाला component क्रिएट करा है ये यहाँ पे रजिस्टर नहीं हुआ है। ऑलराइट, तो इसको हम लोग बोलते हैं स्टैंड अलोन component. ऑलराइट, अब दो तीन Question खड़े होंगे। पहली चीज, क्या ये किसी तरीके से अलग बिहेव करेगा, कुछ अलग तरीके से काम करेगा, इसमें कुछ अलग से कोड लिखना पड़ेगा जो हमारा स्टैंड अलोन component है? बिल्कुल नहीं, जैसे आप पहले काम करते थे वैसे काम करोगे, कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। बस कोड के हिसाब से फर्क यही पड़ा है कि जो हम लोगों ने पहले component बनाया था होम वाला विदाउट स्टैंड अलोन, वो हमारी app dot module dot T S के अंदर डिक्लेयर हुआ था, और जो हम लोगों ने स्टैंड अलोन component बनाया है user dot component dot T S वाला, वो हमारा app dot module dot T S के अंदर रजिस्टर नहीं हुआ। ठीक है, तो कोड करने के अंदर कोई डिफरेंस नहीं आएगा, बिहेव बिल्कुल दोनों का अलग नहीं होगा, सेम बिहेव होगा। अब सेकंड Question ये आता है कि ऐसा हुआ क्यों? अब पहले क्या प्रॉब्लम थी, अगर हम लोग app dot module dot T S के अंदर component को डिक्लेयर करते थे तो उसमें कुछ प्रॉब्लम थी क्या? आ, देखो प्रॉब्लम ये थी उस टाइम पे। अब मान लो जो हमारा ऐप वाला एक मॉड्यूल है, इसके अंदर आपने 20 component बना दिए, ठीक है, यूजर का बना दिया, कुछ ऑथेंटिकेशन का बना दिया, साइन अप का, लॉगिन का और क्रिएट अकाउंट का, बहुत सारे आपने component बना दिए। और किसी एक component के अंदर, मान लो किसी भी एक component के अंदर आपको आ, कुछ एक्सटर्नल सर्विस चाहिए, ठीक है, तो आप क्या करोगे, वो सर्विस भी आप app dot module dot T S के अंदर डिक्लेयर करोगे। बट उससे प्रॉब्लम क्या होती थी कि हमें चाहिए तो वो जो सर्विस थी वो एक ही component में चाहिए होती थी। सर्विस की बात भी कर सकते हो, पाइप्स की बात भी कर सकते हो, डायरेक्टिव्स की बात भी कर सकते हो, वो हमें एक component में चाहिए होती थी। बट इस मॉड्यूल के अंदर 20 component रजिस्टर थे, तो सबके अंदर लेयर अप हो जाता था, सारे के सारे जो component जो app dot module dot T S के अंदर रजिस्टर्ड थे सबके ऊपर अप्लाई हो जाता था। अब इससे क्या होता था कि एक्स्ट्रा लेयर बन गई, और जब भी आप कोई भी component यूज करते वो वाला कोड भी आ, लोड होता, जबकि उसकी जरूरत भी नहीं थी, तो इससे हमारी एप्लीकेशन भी थोड़ी सी स्लो होती। अब इन्होंने क्या कर दिया है कि अलग से ही एक स्टैंड अलोन component बना दिया है, तो ये कभी भी app dot module dot T S या फिर अगर हम लोग अलग से भी कोई मॉड्यूल बनाते हैं ना, हम लोग कस्टम मॉड्यूल भी बना सकते हैं, उनके अंदर ये लोड ही नहीं होगा, ये अपने आप में अलग तरीके से काम करेगा जो हम लोगों ने स्टैंड अलोन component बनाया है। ठीक है, तो ये इसका बेनिफिट हो गया कि थोड़ी सी स्पीड अप होगी और हमें बार बार एक component को किसी भी एक मॉड्यूल के अंदर रजिस्टर करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, इसको हम लोग सेपरेटली यूज कर सकते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट चीज ये आती है, जैसा मैंने बताया कि मान लो एक component के अंदर हमें सर्विस चाहिए थी, ठीक है, या फिर डायरेक्टरी चाहिए थी, या फिर हमें पाइप चाहिए थी, तब हम लोगों ने उसको रजिस्टर कर दिया था app dot module dot T S के अंदर। बट अगर हमें स्टैंड अलोन component के अंदर ही एक्स्ट्रा कुछ फीचर चाहिए हो, जैसे कि सर्विस, पाइप्स या फिर डायरेक्टिव्स मैंने बताया, ये चीज़, तो क्या करेंगे? तो उसको ना हम लोग मॉड्यूल वाली किसी फाइल में डिक्लेयर नहीं करेंगे, उसको हम लोग डायरेक्टली component के अंदर ही डिक्लेयर करेंगे। कहाँ पे, मैं आपको दिखाता हूँ। App dot component dot T S open करो और आपको ना यहाँ पे दो चीजें दिखेंगी। पहली बात जो स्टैंड अलोन कोलन ट्रू है, दैट मीन्स कि आपका component स्टैंड अलोन है, और इंपोर्ट्स में यहाँ पे है ना component मॉड्यूल, यहाँ पे आप अपनी सर्विसेज को, पाइप डायरेक्टिव्स वगैरह को डायरेक्टली यहीं पे इंपोर्ट कर सकते हो। ये किसी भी मॉड्यूल के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहेगा। ये इसका मतलब कह सकते हो एकमात्र और सबसे बड़ा फीचर है, राइट। और एक्चुअली नाम से भी पता चल रहा है कि स्टैंड अलोन है, ये अकेला अपने आप में चलेगा, इसको किसी भी डिपेंडेंस की जरूरत नहीं होती है, right. So that's all for this part. और नेक्स्ट पार्ट में हम लोग Angular 15 के कुछ नए फीचर्स देखेंगे। अगर आप लोगों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक भी कर देना एंड कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक देना बिल्कुल uh, मत भूलना, right. Thank you guys, thank you so much for watching this video.